विवा होया पाटी हर प्रकार के स्वण आभूशनों की करे खरीदारी मिलेगा सुप सम्रिधी और आनंद रूप अलंकार जोएलर्स के सब सौ प्रतिशत हॉलमा गोल्ड जोएलरी का एक माद्र संस्थान रूप अलंकार जोएलर्स में रोड गड़वा कांडी से अरुन कुमार 24 की रिपोर्ट ना अती बर्खा ना अती धूप ना अती बक्ता ना अती चूप आज शेतर के किसानों के साथ यह याथार्थ साबित हो रहा है अभी कुछी दिन पहले शेतर की हालत यह थी कि पानी के बिना खेतों में धान का बीज सूखने के गगार पर आ गई थी पर तीन दिनों पहले जब बारिस की बूंदे धर्ती पर गिरी तो किसानों के चेहरे पे खुसी जलकने लगे पर किसानों का खुसी तब मायूसी में बदल गया जब वर्षा लगातार तीन दिनों तक खुला ही नहीं और चारों और हाहकार में बदल गया धान की फसल को तयार खेत जलमगन हो गया किसान प्रसिद नारायन सिंग कहते हैं कि लगातार बारिस ने किसानों पर वज्र की तरह परहार किया है हरियरपूर्ण शेतर में लगातार 72 गंटे की बारिस से सभी जलासेओं का स्तर उफान मार रहा है छोटे छोटे बान तूटने के कगार पर हैं सभी आहर और पोखर के पानी उफान मार रहे हैं सोन टटिये इलाकों की चिंता सोन के जलास्तर बढ़ जाने से बढ़ गई है इदर का अंटी मजबावा मुखी सड़क पर बस्ती के पास सड़क पर छोटी पुलिया या सड़क में उचित पानी निकासी नहीं होने के कारण सड़क के उपर से पानी जा रही है जिससे राहगीरों को आवागमन में काफी परशानियों का सामना करना पड़ रहा है यदि बारिस नहीं खुलती है तो स्थिती और भी भयावा हो सकती है